प्रश्न सत्ताईस, चांदी के पतले तार को जब वर्ग के रूप में मोड़ा जाता है तो इसके द्वारा चार सौ चौरासी वर्ग सेंटीमीटर क्षेत्र घिरता है। यदि इसी तार को वृत्त के रूप में मोड़ा जाए तो कितना क्षेत्रफल घेरेगा? तो यहाँ पे वर्ग का क्षेत्रफल कितना दिया हुआ है, तो लिखेंगे वर्ग का क्षेत्रफल बराबर चार सौ चौरासी वर्ग सेंटीमीटर। वर्ग का क्षेत्रफल कितना दिया हुआ है, चार सौ चौरासी वर्ग सेंटीमीटर। तो पहले हम वर्ग की भुजा ज्ञात करेंगे। तो भुजा कितना हो जाएगा वर्ग की, तो भुजा बराबर हो जाएगा, तो यहाँ पे वर्ग का क्षेत्रफल का सूत्र लगाना होगा, उसके बाद ही भुजा ज्ञात होगा। तो वर्ग का क्षेत्रफल का सूत्र होता है भुजा का वर्ग। वर्ग का क्षेत्रफल का सूत्र क्या होता है, भुजा का वर्ग। तो भुजा का वर्ग बराबर कितना दिया हुआ है, चार सौ चौरासी वर्ग सेंटीमीटर, चार सौ चौरासी वर्ग सेंटीमीटर। तो भुजा बराबर कितना हो जाएगा, अतः भुजा बराबर हो जाएगा अंडर रूट चार सौ चौरासी। बराबर के बायां तरफ वर्ग है तो इसको दायां तरफ भेजेंगे तो अंडर रूट में हो जाएगा। तो चार सौ चौरासी का वर्गमूल हो जाएगा बाईस, यानी बाईस सेंटीमीटर हो गया वर्ग की भुजा। अब कह रहा है चांदी के पतले तार को जब वर्ग के रूप में मोड़ा जाता है तो इसके द्वारा चार सौ चौरासी वर्ग सेंटीमीटर क्षेत्र घिरता है। तो पहले हम उस वर्ग की भुजा ज्ञात कर लेंगे। अब हम इसका परिमाप ज्ञात करेंगे, ठीक है। तो देखिए परिमाप तो नहीं बदलेगा, तार को या तो वृत्त के रूप में मोड़ें यानी चांदी के पतले तार को या वृत्त के रूप में मोड़ें या भुजा ये वर्ग के रूप में, ठीक है। तो परिमाप तो वही रहेगा। तो पहले हम वर्ग की परिमाप ज्ञात कर लेते हैं। वर्ग की परिमाप, तो वर्ग की परिमाप का सूत्र होता है चार गुना भुजा।
यानी चार गुना भुजा कितना आया? बाईस, तो बाईस चौक अट्ठासी, अट्ठासी सेंटीमीटर। तो चांदी के पतले तार को जब वर्ग के रूप में मोड़ा जाएगा तो उसका परिमाप कितना होगा? अट्ठासी सेंटीमीटर। अब देखिए परिमाप कभी नहीं बदलेगा, चाहे तार को हम किसी भी रूप में मोड़ दें उसका लंबाई कभी नहीं बदलेगा। तो अब लिखेंगे, अब वर्ग की परिमाप बराबर वृत्त की परिधि, वर्ग की परिमाप बराबर वृत्त की परिधि। ठीक है, वर्ग का जो परिमाप होगा वही वृत्त की परिधि होगा, क्योंकि तार को परिमाप ये वर्ग से वृत्त के रूप में मोड़ा गया है। पहले वर्ग के रूप में था, उसको वृत्त के रूप में मोड़ा गया है, तो परिमाप दोनों का बराबर ही होगा। तो परिमाप कहें या परिधि कहें एक ही बात है। वृत्त में हम परिधि कहते हैं और वर्ग में या आयत में परिमाप या परिमिति कहते हैं। तो वर्ग की परिमाप कितना है? अट्ठासी। तो अट्ठासी बराबर क्या हो जाएगा? वृत्त की परिधि का सूत्र होता है टू पाई आर. वृत्त की परिधि का सूत्र क्या होता है? Two pi are. देखिए वृत्त की परिधि का हम सूत्र लगा देंगे यहाँ पे, तो वृत्त की त्रिज्या यानी आर ज्ञात हो जाएगा। तो टू पाई are में पाई का मान होता है बाईस बटा सात, आर हो गया वृत्त की त्रिज्या। तो लिखेंगे अट्ठासी बराबर दो गुना पाई का मान बाईस बटा सात गुना आर. तो आर बराबर कितना हो जाएगा? आर बराबर हो जाएगा अट्ठासी गुना सात बटा दो गुना बाईस। सात को इधर भेजेंगे तो गुना में हो जाएगा और दो गुना बाईस भागा में हो जाएगा। तो बाईस दूना चौवालीस, बाईस दूना चौवालीस, चौवालीस दूना होता है अट्ठासी, यानी आर बराबर हो गया चौदह। आर बराबर कितना हो गया? चौदह। सब कुछ सेंटीमीटर में दिया हुआ था तो यहाँ पे सेंटीमीटर लिख देंगे। तो वृत्त की त्रिज्या कितना आ गया? चौदह सेंटीमीटर। त्रिज्या को आर से लिखते हैं, वृत्त की त्रिज्या को आर से लिखते हैं, तो आर बराबर आ गया चौदह सेंटीमीटर। अब कह रहा है कि वृत्त के रूप में अगर मोड़ा जाए तो कितना क्षेत्रफल घेरेगा, तो लिखेंगे अतः वृत्त का क्षेत्रफल, तो वृत्त का क्षेत्रफल का सूत्र होता है पाई आर स्क्वायर। वृत्त का क्षेत्रफल का सूत्र क्या होता है? पाई आर स्क्वायर, यानी पाई का मान होता है बाईस बटा सात, आर कितना है चौदह, आर कितना आया चौदह, तो आर की जगह पे चौदह लिखेंगे और आर का वर्ग है, तो बाईस बटा सात गुना चौदह गुना चौदह, तो चौदह का वर्ग हो गया चौदह गुना चौदह, सात से चौदह को काट दिए तो सात दूना चौदह कट गया। त्रिज्या कितना है चौदह, तो आर की जगह पे चौदह लिख लेंगे, आर स्क्वायर है इसलिए चौदह का वर्ग, तो चौदह का वर्ग को क्या लिख लेंगे चौदह गुना चौदह, तो सात दूना चौदह कट गया। अब इसको गुना कर देंगे तो बाईस दूना चौवालीस, चौवालीस गुना चौदह कितना हो जाएगा छः सौ सोलह, यानी छः सौ सोलह वर्ग सेंटीमीटर इसका उत्तर आएगा। तो कितना क्षेत्रफल घेरेगा छः सौ सोलह वर्ग सेंटीमीटर, यानी वर्ग के रूप में था तार तो चार सौ चौरासी वर्ग सेंटीमीटर क्षेत्रफल घेर रहा था, लेकिन जब उसको वृत्त के रूप में मोड़ा गया तो उसका क्षेत्रफल देखिए क्या हो गया छः सौ सोलह वर्ग सेंटीमीटर, यानी छः सौ सोलह वर्ग सेंटीमीटर अब क्षेत्रफल घेरेगा।